So hello everyone, welcome back to I smart study point. तो देखिए आज के वीडियो में ट्वेल्थ Chemistry दो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन देखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट होंगे 2023 बोर्ड एग्जाम के रिगार्डिंग, ठीक है। और Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, बाकी सभी वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाके जल्दी से जल्दी Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, रात में आपको आठ बजे पीडीएफ मिल जाता है वहाँ पर रोज़, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन आएगा वो होगा प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल। तो अर्धायु काल का व्यंजक निकालेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों, और ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट कई बार ये आ चुका है, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे अर्धायु काल अच्छा होता क्या है, अर्धायु काल क्या होता है ये देख लेते हैं। किसी अभिक्रिया को आधी पूर्ण होने में लगा समय ही अर्धायु काल कहलाता है। इसका मतलब ये कहना क्या चाह रहा है, देखिए बिल्कुल सिंपल सी बात कहना चाह रहा है। मान लीजिए जैसे कोई अभिक्रिया अपने पास, ठीक है, जैसे मान लीजिए अपने पास है एच टू प्लस ओ, ठीक है, तो इस अभिक्रिया को, ठीक है, इस अभिक्रिया को जैसे एच टू ओ बन जाएगा, ठीक है, इस अभिक्रिया को आधी अभिक्रिया जितनी देर में पूर्ण होगी, मतलब जितनी देर में आधी अभिक्रिया पूर्ण होगी उतनी देर में जितना समय लगा होगा वही जो होता है अर्धायु काल कहलाता है। समझ में आई कि किसी अभिक्रिया को आधी पूर्ण होने में, मतलब कि कोई अभिक्रिया हो रही है तो जब वो आधी कंप्लीट हो जाएगी ना अभिक्रिया, जो आधी कंप्लीट हो जाएगी तो जितना समय उसने लिया होगा आधी कंप्लीट होने में, आधी पूर्ण होने में जितना समय लिया होगा वही उस अभिक्रिया का अर्धायु काल कहलाता है। अब अर्धायु काल का, अर्धायु काल के लिए व्यंजक निकालेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए जो हमने फॉर्मूला एक प्रूफ आपको कराया होगा, ध्यान होगा आपको क्या होता है, के इज इक्वल टू क्या होता है अपने पास two point three zero three upon T log, इसके बेस में टेन होता था ये, A upon A minus X. ये मैं आपको प्रूफ करा चुका हूँ, ठीक है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, ये मैंने आपको प्रूफ करा दिया, तो इसी से करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ए क्या है आपकी, देखिए ए जो होती है वो प्रारंभिक सांद्रता होती है, ठीक है। ए क्या है अभी पूरा समझ, पूरा का पूरा समझ जाएंगे आप। यहाँ पे जो ए होती है वो होती है अपनी प्रारंभिक सांद्रता, क्या होती है, प्रारंभिक सांद्रता, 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 ठीक है। ए जो होती है प्रारंभिक सांद्रता, ठीक है। और उसके बाद जो अपनी एक्स होती है, जो एक्स होती है, ये एक्स, एक्स होती है अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, ठीक है। एक्स क्या होती है, एक्स होती है अपनी अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, यानी कि अभिक्रिया में जितनी सांद्रता पूर्ण हुई होगी, ठीक है, अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, पूर्ण सांद्रता, ठीक है। और ए माइनस एक्स क्या होता है, जो ये ए माइनस एक्स होता है पूरा, ये होता है शेष सांद्रता, ए माइनस एक्स क्या हो जाएगा, शेष सांद्रता, शेष सांद्रता।
अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ देखिए, अब यहाँ पे अभिक्रिया में सांद्रता कितनी पूर्ण हो रही है, सबसे पहले हम निकालेंगे अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता। अच्छा, अभिक्रिया में कितनी सांद्रता पूर्ण हो रही है ये आप बता सकता है कोई मुझे? अगर बता सकता तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दे देना मुझे। अभिक्रिया में कितनी सांद्रता पूर्ण हो रही है इस टाइम, अगर ऊपर जो डेरिवेशन लिखी, परिभाषा लिखी हुई है उसमें कितनी सांद्रता पूर्ण हो रही है, अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, ठीक है। अभिक्रिया में सांद्रता कितनी पूर्ण हो रही है कोई बता सकता है? नहीं बता सकता ना, एक्स से दिखाते हैं इसे, अभी बताया था अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता क्या होती है, एक्स, तो ये कितनी हो रही है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे मान लीजिए किसी अभिक्रिया को आधी पूर्ण होने में लगा समय, यानी कि जो अभिक्रिया पूर्ण हो रही है वो कितनी है, आधी पूर्ण हो रही है, ठीक है, आधी पूर्ण हो रही है। अगर पूरी पूर्ण होती तो वो क्या होती, वो होती अपनी ए, ए जो होती है प्रारंभिक सांद्रता होती है, क्या होती है, प्रारंभिक सांद्रता। तो जो प्रारंभिक सांद्रता है वो पूरी है, इसका मतलब पूरी ए पूरी प्रारंभिक सांद्रता का मतलब क्या है, पूर्ण अभिक्रिया एक तरीके से कह सकते हैं। तो जब अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता जो है वो आधी है, यानी कि अभिक्रिया आधी पूर्ण हो रही है तो सांद्रता भी आधी पूर्ण होगी, यानी कि प्रारंभिक सांद्रता ए है तो जो अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, ए बटे दो। आधी का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़ का आधा करना, इसका मतलब दो से भाग देना उसमें। समझ आया या नहीं आना? यहाँ तक अगर समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। कोई दिक्कत है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, तभी मुझे पता लगेगा। इससे भी ज़्यादा सॉल्व कराएंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल में बताएंगे, फिर सांद्रता क्या होता है, प्रारंभिक सांद्रता क्या होता है, बिल्कुल डिटेल में बताएंगे, ठीक है। अब आपको यह निकालना है शेष सांद्रता, ठीक है, शेष, शेष सांद्रता, शेष सांद्रता, शेष सांद्रता क्या होती है अपनी A minus X, A minus X, ठीक है। अब देखिए ए क्या है, प्रारंभिक सांद्रता, ये तो ए ही रहेगा आपका, प्रारंभिक सांद्रता ए है ना, तो ये ए ही रहेगा, यहाँ पे रहेगा ए, ठीक है, माइनस एक्स, एक्स कितना निकला अपना ए बाई टू, तो इसकी जगह पे क्या रख देंगे, एक्स की जगह पे ए बाई टू, ठीक है। अब यहाँ से निकाल के देखते हैं कितना आता है ये, ठीक है। एलसीएम लेकर सॉल्व कीजिए, इधर एलसीएम लेंगे तो टू ए, फिर इसके गुणा यहाँ पे माइनस का ए बटे में कितना आ जाएगा टू, तो ये बचेगा आपका ए बाई टू। यहाँ पे भी अगर दो ए में से ए के घटाएंगे तो ए बटे दो ही बचेगा, तो जो आपकी शेष सांद्रता आ गई वो भी कितनी आई है, ए बटे दो, ठीक है। अब देखिए सांद्रता जो अगर मान लीजिए प्रारंभिक सांद्रता ए है, प्रारंभिक सांद्रता ए है, तो उसमें जो समय लगेगा वो कितना होगा, समय जो उसमें लगेगा वो टी लगेगा, ठीक है। मान लीजिए प्रारंभिक सांद्रता भी ए है, ठीक है, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं हम पूर्ण अभिक्रिया हो रही है, तो उसमें समय कितना लगेगा, टी लगेगा। लेकिन अगर यहाँ पे बोला है कि जो अभिक्रिया वो आधी पूर्ण हो रही है तो समय भी कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, यानी कि टी हाफ, जो समय है अपना वो आधा हो जाएगा, टी का आधा, यानी कि टी हाफ हो जाएगा। क्लियर है? इतना क्लियर है या नहीं? इतना क्लियर तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, ठीक है। अब ये जो सारी की सारी वैल्यू जो हमने निकाली है ना, ये रख देंगे हम इक्वेशन नंबर इस वाली एक में, ठीक है। एक काम करते हैं, यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है, तो करते हैं, चलिए यहाँ पे। तो देखिए के आपका ऐसी रहेगा, ठीक है, के आपका ऐसी रहेगा, यहाँ पे टू पॉइंट देखिए two point three zero three आपका ऐसे आएगा, two point three zero three, ठीक है। इस टी की जगह पे कितना आएगा अपना, टी हाफ आ जाएगा, तो इसकी जगह पे रख देंगे हम टी हाफ, ठीक है। लॉग, लॉग बेस में टेन है, ए की जगह पे क्या आएगा बोलिए, ए की जगह पे बोलिए जल्दी फटाफट, ए ही आएगा क्योंकि प्रारंभिक सांद्रता है वो, ठीक है। और ए माइनस एक्स की जगह पे कितना आएगा अपना, जो ए माइनस एक्स दिख रहा है इसकी जगह पे इसकी जो वैल्यू निकाली है वो हमने निकाली है ए बाई टू, तो यहाँ पे कितना जाएगा आपका ए बाई टू। इतना क्लियर है, इतना क्लियर है, कमेंट सेक्शन ओपन बताते रहिएगा साथ साथ में, ठीक है। अब आपको तो अर्धायु काल का व्यंजक निकालना है ना, अर्धायु काल का व्यंजक अगर आपको निकालना है तो टी हाफ को इधर कर लीजिए और के को इधर कर लीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा T half is equal to two point three zero three upon इधर आ जाएगा के लॉग, ये ऊपर चला जाएगा, ये प-, ऐसा करके पलट जाता है, तो ये हो जाएगा आपका टू ए बाई टू, कितना बचेगा two A by two, sorry two A by A आएगा, ठीक है, ए भाई ये तो पलट जाएगा ऊपर जाके, तो दो ए ऊपर चला जाएगा, बटे में ए ही तो बचेगा, इस ए से ये ए कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बचता है T half is equal to two point three zero three upon K log two, ठीक है, लॉग टू बचता है यहाँ पे, लिख लेते हैं टी हाफ एक बार लिख ही लेते हैं, ठीक है, two point three zero three upon में के लॉग, ठीक है, टू, ठीक है। अब लॉग टू की वैल्यू होती है, लॉग टू की वैल्यू आपको यहाँ पे पुट करनी पड़ेगी, याद है तो अच्छी बात है, अगर नहीं याद है तो मैं आपको बता देता हूँ। तो जो लॉग टू की जो अपनी वैल्यू होती है वो होती है zero point three zero one zero. यहाँ ये मैंने आपको तब भी बताया था जब ये वाला जो मैंने फॉर्मूला आपको प्रूफ कराया था, कौन सा फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको प्रूफ कराया था, तब भी मैंने आपको ये चीज़ बताई थी वहाँ पे भी, ठीक है। तो इस लॉग टू की जगह पे आप यहाँ क्या रख देंगे, zero point three zero one zero, ठीक है, तो रख दीजिए। तो यहाँ पे जाएगा T half is equal to two point three zero three upon में कितना जाएगा के, इसकी जगह पे कितना जाएगा लॉग टू की जगह पे पूरे की जगह पे इतना जाएगा, कितना zero point three zero one zero. इतना क्लियरली विजिबल है, मुझे उम्मीद है कि इतना आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। उसके बाद इन दोनों की आपको मल्टीप्लाई कर देनी सिंपली, गुणा आती है नहीं आती है, आती है, ठीक है, कुछ भी नहीं करना, भूल जाइए कि इसमें पॉइंट है, हम भूल जाते हैं कि इसमें पॉइंट है, गुणा मैं आपको बता देता हूँ, आपको यहाँ से भूल जाना है कि यहाँ पे पॉइंट है, इसकी और इसकी सिंपल गुणा कर देनी जैसे करते हैं, ठीक है। सिंपल गुणा करने के बाद सबको जोड़ देते हैं, सबको जोड़ देंगे तो जितना जोड़ने के बाद आपका आंसर आएगा इधर की साइड में एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात के बाद पॉइंट है ना, तो सात के बाद पॉइंट लगा देना, कितना लगा देना, सात के बाद पॉइंट लगा देना, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका गुणा करने के बाद इसका आंसर आएगा, बनेगा, वो बनेगा zero point six nine three अपॉन के। अब बोलेंगे आपने तो बोला था कि सात के बाद पॉइंट लगाना, तो यहाँ पे तीन कैसे लिख दिए? तो तीन इसलिए लिख दिए क्योंकि इसके बाद जीरो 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 आएंगे, ठीक है, और जीरो जीरो की पॉइंट के बाद अगर जीरो होते हैं तो उसकी कोई वैल्यू आपकी होती नहीं है। तो यही फॉर्मूला है अर्धायु काल का। क्या होता है? यही आपका फॉर्मूला होता है अर्धायु काल का। मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छे से सीख लिया होगा, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत आई है इतने में तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता देना। बाकी अगर कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन खुला है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या अपना वो देख लेते हैं, इससे पहले हम नए पेज पे चलते हैं, ठीक है। सो देखिए हमने एंटर कर लिया न्यू पेज पे। तो देखिए आपके आपके जो स्क्रीन पे एक क्वेश्चन शो हो रहा होगा, ठीक है। क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा रख लीजिएगा एक बार में, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, दर्शाइए कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया में निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय नब्बे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगने वाले समय से दो गुना होता है। यानी कि क्या करा है कि जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया है तो जितनी अभिक्रिया निन्यानवे परसेंट निन्यानवे परसेंट पूर्ण होने में अभिक्रिया जितना समय ले रही है और जो अभिक्रिया नब्बे परसेंट पूर्ण होने में समय ले रही है वो उसका दोगुना होता है। ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। चलिए करते हैं। इसमें दो स्थिति हमसे बोल दिया है, दोनों स्थिति के साथ करेंगे। बहुत ईजी क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, क्वेश्चन को बोलता रहेंगे करते रहेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखेंगे, हम जानते हैं, क्या जानते हैं, ठीक है, हल। हम जानते हैं, हम जानते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया का सूत्र अभी अभी मैंने कराया, बिल्कुल अभी अभी, ठीक है। क्या होता है, होता है T is equal to two point three zero three upon में के लॉग बेस में टेन होता है इसके, A upon A minus X, ठीक है। कई जगह पे सी लिखा हुआ, सी लिखा हुआ होता है, C upon C minus X, उससे उससे घबराना नहीं है आपको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती। तो आते हैं प्रथम स्थिति में, ठीक है, प्रथम स्थिति में मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि जो ए होती है वो क्या होती है, अपनी प्रारंभिक सांद्रता, ठीक है, प्रारंभिक सांद्रता बताया था मैंने ये चीज आपको पहले ही बता दिया है, प्रारंभिक सांद्रता। तो प्रारंभिक सांद्रता कितनी होगी, ए इज इक्वल टू कितनी होगी भाई प्रारंभिक सांद्रता, हंड्रेड होगी। अरे कोई भी चीज होती है अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है ना, तो अभी अभिक्रिया तो हुई नहीं है, तो जब अभिक्रिया नहीं हुई है तो प्रारंभिक सांद्रता में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो प्रारंभिक सांद्रता कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी। जैसे ये पेन है, ये पेन इस टाइम पे क्या है, हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। अगर मैं पेन को तोड़ देता हूँ, काट देता हूँ थोड़ा सा पेन, तो कुछ हिस्सा कट जाएगा, तो कुछ कुछ, कुछ परसेंट कम हो जाएगा ना, कुछ परसेंट कम हो जाएगा। तो भैया अभी तो मैंने काटा ही नहीं है तो अपने आप ही हंड्रेड परसेंट रहेगा ना। ऐसी यहाँ पे अभिक्रिया अभी हुई नहीं है, तो जो प्रारंभिक सांद्रता होगी वो हंड्रेड परसेंट होगी। अब आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में बोला है कि दर्शाइए कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया में निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय, ठीक है। तो अभिक्रिया कितनी पूर्ण हो रही है, निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया यहाँ पे पूर्ण हो रही है। तो लिखिए अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, अभिक्रिया अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, ठीक है, अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता कितनी है भाई, एक्स से दिखाते हैं, एक्स से दिखाते हैं ना, कितनी पूर्ण हो रही है, निन्यानवे परसेंट पूर्ण हो रही है, निन्यानवे परसेंट पूर्ण हो रही है। तो शेष सांद्रता आपकी कितनी बचेगी भाई, शेष सांद्रता बतानी है। सबसे बढ़िया क्वेश्चन है ये अब तक का, ठीक है। शेष सांद्रता ए में से एक्स को हटा देते हैं, ए माइनस एक्स होती है, बचेगी अपने पास हंड्रेड में से निन्यानवे माइनस कर देंगे, यानी कि कितनी बचेगी अपने पास, एक बचेगी भैया, बची कितनी, एक। क्लियर है इतना, इतना क्लियर है या नहीं है? ठीक है भाई, चलिए बढ़ते हैं आगे। इसको हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं और ये जो सारी की सारी वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए, ठीक है। तो प्रथम इस मान लेते हैं हम प्रथम स्थिति में जो लगा समय होगा, जो प्रथम स्थिति में जो समय लगा होगा, मतलब इतनी जो अभिक्रिया पूर्ण हुई है, निन्यानवे परसेंट जो अभिक्रिया पूर्ण हुई है उसमें लगने वाला समय, ठीक है। तो निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया, अभिक्रिया मान लेते हैं यहाँ पे, माना निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय, पूर्ण होने में लगा समय क्या है, टी वन है, क्या है, टी वन, ठीक है। तो इसकी जगह पे लीजिए T one, T one is equal to two point three zero three, two point three zero three upon में के है, लॉग ए कितना है अपना भाई, ए देख लेते हैं, ए अपना हंड्रेड है तो हंड्रेड आएगा, अपॉन ए माइनस एक्स क्या है, ए माइनस एक्स है अपना वन, यहाँ पे देखिए वन है, ठीक है, दिख नहीं रहा था, अब दिख रहा है ना, हाँ, ए माइनस एक्स कितना वन, ठीक है। इसको क्लियरली सॉल्व कर लेते हैं, बहुत इजीली अपना क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब देखिए मैं बिल्कुल आराम आराम से इसीलिए पढ़ा रहा हूँ कि समझ में आए पूरा, ठीक है। तो T one is equal to कितना हो जाएगा, two point three zero three upon में के लॉग, अब यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे हंड्रेड बचेगा, एक से आप हंड्रेड में भाग देंगे तो हंड्रेड ही तो बचेगा, तो उस हंड्रेड को मैं लिख सकता हूँ दस का स्क्वायर, ठीक है, दस का स्क्वायर लिख सकता हूँ ना, ठीक है। अब यहाँ पे लॉग जो दस की वैल्यू होती है, लॉग दस, ये वाला देखिए, ये वाला टेन तो ये है और ये लॉग टेन की जो वैल्यू होती है वो होती है वन, क्लियर है। लॉग टेन की वैल्यू वन होती है, मैंने बताया ये बेस में होता है तो इससे कोई फर्क पड़ता नहीं है, ये बेस में होता है लॉग के साथ, ठीक है। तो लॉग टेन की जगह पे क्या रखेंगे हम, लॉग टेन की जगह पे रखेंगे वन, तो वन पुट कर दीजिए यहाँ पे, वन पुट कर देते हैं, ठीक है। उससे पहले ना एक चीज़ आपको करनी पड़ेगी, यहाँ पे क्या करनी पड़ेगी, यहाँ पे लॉग एम की पावर एन का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। एक फॉर्मूला मैंने आपको प्रथम कोटि की अभिक्रिया का जब व्यंजक सॉल्व करा था वहाँ बताया था, क्या होता है, लॉग एम की power N is equal to होता है एन लॉग एम, क्या होता है, एन लॉग एम, ये पावर आपकी नीचे आ जाती है, तो यहाँ पे लग रहा है लॉग एम की पावर एन, दो को नीचे लेके आते हैं, तो यहाँ जाएगा T one is equal to two point three zero three upon में के आ जाएगा यहाँ पे, इसको दो को नीचे ले आएंगे तो यहाँ पे जाएगा टू लॉग टेन, ठीक है। अब लॉग टेन की जगह वन पुट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा T one is equal to, इस दो को आगे कर लीजिए तो टू इंटू यहाँ हो जाएगा three point three zero three upon में के, इस लॉग टेन की जगह पे वन पुट करेंगे तो यही आने वाला है, क्या आ जाएगा, यही आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर दो, क्या मान लेते हैं इसको, समीकरण नंबर दो, ठीक है। इतना क्लियर है। अब आते हैं हम द्वितीय स्थिति पर, सेकंड कंडीशन पे, ठीक है। द्वितीय स्थिति, ठीक है। द्वितीय स्थिति में क्या बोल रहा था वो, क्वेश्चन पे आ जाइए वापस से, क्वेश्चन पे आ जाइए वापस से। द्वितीय स्थिति में उसने बोला कि नब्बे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगने वाले समय का दो गुना है, ठीक है। तो वही स्टार्टिंग कर दीजिए, प्रारंभिक सांद्रता कितनी रहेगी, हंड्रेड ही रहेगी, कोई अभी अभिक्रिया पूर्ण नहीं हो रही है, ठीक है। तो लिखिए यहाँ पे प्रारंभिक, प्रारंभिक सांद्रता, प्रारंभिक सांद्रता जो रहेगी आपकी वो क्या रहेगी, A is equal to hundred percent ही रहेगी, ठीक है। अब जो अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता वो कितनी है, नब्बे परसेंट पूर्ण हो रही है, ठीक है। तो लिखिए अभिक्रिया, अभिक्रिया में पूर्ण सांद्रता, पूर्ण सांद्रता किससे दिखाते हैं इसे, एक्स से दिखाते हैं ना। तो ये कितनी परसेंट पूर्ण हो रही है, नब्बे परसेंट पूर्ण हो रही है, ठीक है। तो शेष सांद्रता आपकी कितनी बचेगी, शेष सांद्रता हम निकाल लेते हैं। तो जो शेष सांद्रता बचेगी वो अपने पास बचेगी ए माइनस एक्स, है ना। ए क्या अपने पास हंड्रेड है, माइनस एक्स क्या है नब्बे, ठीक है। तो जो शेष सांद्रता बचेगी वो बचेगी दस, कितनी बचेगी, दस परसेंट। क्लियर है इतना, ठीक है भाई। फिर से वही करना है, क्या करना है, ये वाली जो वैल्यू है ये सारी वैल्यू उठा कर रखनी है वापस से इसी समीकरण में, ठीक है, इसी वाली में। बस यहाँ पे आप मान लेना है आपको कि नब्बे परसेंट पूर्ण होने में जो लगा समय है, अभिक्रिया पूर्ण होने में जो लगा समय है वो टी टू है। वहाँ पे हमने टी वन मान लिया था ना पहली बार, यहाँ पे देखिए निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय टी वन है, तो मान लेते हैं यहाँ पे दोबारा से माना, माना अब नब्बे परसेंट पूर्ण हो रही है तो लिखिए नब्बे परसेंट अभिक्रिया, अभिक्रिया पूर्ण, अभिक्रिया पूर्ण, पूर्ण होने में लगा समय, ये कॉपी के नीचे का हिस्सा है तो थोड़ा राइटिंग गड़बड़ हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। समय वो क्या है, टी टू है, टी टू है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जब आप वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है, तो इस टी की जगह पे यानी कि टाइम की जगह पे टी टू हो जाएगा, तो पुट कर देते हैं यहाँ पे, तो ये जाएगा T two is equal to क्या था अपना two point three zero three था, अपॉन में के था, ठीक है। और क्या देखिए एक बार और दिखा देता हूँ, log A upon A minus X, ठीक है। तो लिखिए यहाँ पे लॉग ए क्या है आपका, देखिए ए आपका हंड्रेड, तो हंड्रेड आ जाएगा, अपॉन में A minus X, A minus X कितना दस, तो यहाँ पे दस आ जाएगा, ठीक है।
दस ढाई सौ हो जाएगा, तो लॉग टेन बचेगा यहाँ पे। देखिए T two is equal to two point three zero three upon K, यहाँ बचेगा आपका लॉग टेन, ये तो कट गया दस बार, तो लॉग टेन बचा, और लॉग टेन की वैल्यू अभी लिखाई थी आपको यहाँ पे देखिए वन होती है, ठीक है, तो इसकी जगह पे हम कर देंगे, कर देंगे वन पुट, ठीक है, लॉग टेन की जगह वन पुट कर दिया। अब कितना हो गया, T two is equal to two point three zero three upon K, यही तो हो गया। ये मान लीजिए समीकरण नंबर तीन, अब अपना फिनिश होने वाला है बस। तो देखिए ये समीकरण तीन है अपनी और ये समीकरण दो है, ठीक है। तो इन दोनों समीकरण को पहले मैं न्यू पेज पे लिख लेता हूँ, फिर आपको आगे का सॉल्व कराता हूँ। खत्म हो गया ना पेज, ठीक है। दोनों समीकरण को सॉल्व आगे वाले पेज पे लिखता हूँ पहले, ठीक है, इनकी जरूरत पड़ेगी अभी हमें। तो देखिए दोनों इक्वेशन मैंने न्यू पेज पर लिख ली हैं। अब यहाँ पे आपको करना है समीकरण दो को, दो को तीन से भाग देने पर, मतलब इस वाली समीकरण को इस समीकरण से भाग देने पर लिख लीजिए पहले, समीकरण दो को तीन से भाग देने पर, तो भाग देते हैं। देखिए दो को तीन से भाग देने तो टी वन में टी टू की भाग जाएगी, मतलब लेफ्ट हैंड साइड की लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड की राइट हैंड साइड में। तो टी वन की भाग किसमें जाएगी, टी वन में भाग देंगे हम टी टू से इज इक्वल टू, इधर भाग देंगे two into three point, oh sorry guys ये टू है अपना, two point three zero three, ये थोड़ा मिस्टेक हो गया यहाँ पे, two point three zero three upon K, ठीक है। इसमें भाग देंगे किससे, इससे two point three zero three upon K, ठीक है। देखिए बटे में के, बटे में के, के से के कट जाएगा, ठीक है। और two point three zero three गुणा में ऊपर भी है तो यहाँ भी इससे ये कट जाएगा, ठीक है। तो जो बचता है अपने पास क्या बचता है, बचता है टी वन बटे T two is equal to two, ठीक है। अब इस टी टू को आप इधर भेज दीजिए, तो टी वन यहाँ से बचेगा टू टी टू, यही हमें सिद्ध करना था। टी वन क्या था भाई, टी वन था अपना निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय, यही था ना। टी वन क्या था, निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया में पूर्ण होने में लगा समय, और टी टू जो था वो था नब्बे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय। तो क्वेश्चन में हमसे यही बोला था कि दर्शाइए कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया में निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने वाला, पूर्ण होने में लगा समय, ठीक है, पूर्ण होने में लगा समय, लगा समय ये आया, जो लगा समय है वो नब्बे परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय का दो गुना होता है। यही तो सिद्ध करना था, क्योंकि निन्यानवे परसेंट अभिक्रिया में पूर्ण होने वाला समय जो अपने को टी वन लगा है और नब्बे परसेंट जो अभिक्रिया पूर्ण हुई है उसमें टी टू लगा है, तो टी वन जो वो टी टू का दुगना था। क्वेश्चन में यही बोला था सिद्ध करने के लिए, तो ये हमने सिद्ध कर दिया, ठीक है। फाइनली बढ़िया करके आपको दोनों क्वेश्चन समझ में आए होंगे। वीडियो थोड़ा लंबा जरूर बना होगा लेकिन बिल्कुल हेल्पफुल आपके लिए रहा होगा, ठीक है। तो इसी के साथ मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो चल रहे हैं 2023 बोर्ड एग्जाम के रिगार्डिंग, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।